तो अभी हम समझने जा रहे हैं Agricultural Waste को, ठीक है। तो बेसिकली Agricultural Waste क्या है, पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था हाउस होल्ड वेस्ट एंड हमारे पास था कौन सा IndustrialWaste. तो आप कहेंगे कि Agricultural Waste क्या होगा, एग्रीकल्चर में क्या पैदा होता है जो कि पानी के अंदर जाएगा। सोचो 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 क्या जा सकता है पानी के अंदर, ठीक है। Agriculture Waste हमें क्या होगा मतलब, तो बेसिकली वेस्ट एक हमारे पास केमिकल्स ही होते हैं। तो बेसिकली आज के दौर के अंदर हमारे पास जदीद दौर है, तो उसके अंदर हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्द हमें जो है अच्छी खासे कम पीरियड ऑफ टाइम में ज़्यादा प्रोडक्शन मिले हमें क्रॉप्स की, हमारी फसलों की, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, तो हमारे पास जो बनिया वगैरह होती है, हमारे पास जो ज़मीन वगैरह होती है, लैंड पर हम फर्टिलाइज़र्स चलाते हैं और वहाँ पेस्टिसाइड्स का स्प्रे करते हैं। आपने देखा होगा एक ट्रॉलर वगैरह सच टाइप ऑफ होता है, तो उसके अंदर पानी के अंदर हम मिला देते हैं पेस्टिसाइड को। पेस्टिसाइड क्या होती है, पेस्टिसाइड साइड तो इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड वो दवा होती है जो कि बैक्टीरिया को इनहिबिट करती है ग्रोथ को या बैक्टीरिया को मारती है। इंसेक्टिसाइड जो कि इंसेक्ट्स को करती है, ठीक है। तो ये पेस्टिसाइड्स होती हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स का यूज़ करते हैं पानी के अंदर मिलाकर या ऐसे ही छिड़कते हैं। पानी के अंदर मिलाते हैं तो यक्के को फुहारा हो जाता है, तो फुहारे में सबको अच्छा खासा मिल जाता है प्रॉपर अमाउंट में, ठीक है, डिजोल्व होकर इक्वल अमाउंट के अंदर, ठीक है। तो जब भी ये इनको लगता है तो ये अच्छी खासी ग्रोथ तो देते हैं हमें, अच्छे खासे क्रॉप मिलते हैं in the less amount of time, in a quickly, very quickly we get a huge amount of crops, okay, and we earn a lot of money from them. But the thing what happens there is the destruction of our aquatic ecosystem, okay. हमारे जो एक्वेटिक पानी का जो इकोसिस्टम होता है उसको बेड़ा गर्क कर देती है। तो फर्टिलाइज़र के अंदर जो हमारे पास जो पेस्टिसाइड होते हैं उसके अंदर क्या होते हैं, नाइट्रेट्स होते हैं और फॉस्फेट्स होते हैं। तो ये जो फॉस्फेट्स हैं हमारे पास क्या करेंगे, ठीक है, ये हमारे पास फॉस्फेट्स जो होंगे ये क्या करेंगे, ये पानी अब कहाँ जाएगा, ज़मीन तो जितना एब्जॉर्ब करेगी क्या करेगी, करेगी ना, ठीक है। तो बाकी ये जो करेगी वो कहाँ जाएंगे, ये हमारे पास क्या जाएंगे, हमारे नीचे जाएंगे ज़मीन के अंदर, पानी के अंदर। हमारे जो रिवर्स वगैरह हैं इनका जो पानी वगैरह तो उनमें जाएंगे। तो उसकी वजह से क्या होगा, तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो लेक्चर के बताया था, ये इस इन केमिकल्स की वजह से अलजी की जो ग्रोथ होती है, जैसे बारिश का पानी होता है तो उसकी वजह से मक्खियाँ वगैरह, टाइफाइड का जन्म होना होता है। इसी तरीके से अलजी का जो प्रोडक्शन है, क्रिया जो है उसका पैदा फार्म होना, उसका जो है फास्ट हो जाता है, ठीक है, अलजी बनना शुरू हो जाती है। तो बेसिकली अलजी क्या करेगी, अलजी हमारे पास जो पानी के ऊपर एक लेयर बना देगी काई हरे रंग की, तो उसकी वजह से सनशाइन ब्लॉक होगी, सूरज की जो शाइन है, रोशनी है, तो वो अंदर ऑर्गेनिज्म तक पानी के अंदर नहीं जा पाएगी, क्योंकि एक्वेटिक एक सिस्टम होता है जहाँ पर वोल्वेक्स वगैरह जो होते हैं ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करते हैं सनलाइट की मदद से और ऑक्सीजन देते हैं और फूड बनाते हैं। तो ये एक प्रोसेस है पूरा जिसके अंदर हमारे पास ऑक्सीजन पानी के अंदर बनती रहती है, ठीक है। जब ये सनशाइन को ब्लॉक करेंगे तो अंदर का जो प्रोसेस हो रहा होगा वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो ऑक्सीजन की बनना, ऑक्सीजन की बनावट कम हो जाएगी, ठीक है। दूसरी बात, ये जब अलजी मरेगी, अलजी डाई होगी, तो हमारे पास बैक्टीरिया जब इसको खाएंगे, इसको डिकम्पोज करेंगे, तो बैक्टीरिया क्या करेंगे, अब डिकम्पोज करने में हमें ऑक्सीजन को यूटिलाइज़ करना पड़ता है। अब ये भी पानी से यूटिलाइज होगी। पहला मसला, ना पानी में ऑक्सीजन की यानी बढ़ी, ना पानी में ऑक्सीजन बनने का जो वे था, बढ़ रही थी, जो पैदा हो रही थी ऑक्सीजन, वो ख़त्म हो गई। दूसरी चीज़ एक्स्ट्रा यूज़ आ गई, ठीक है। तो दोनों में क्या हुआ, ऑक्सीजन का बेड़ा गर्क हुआ, ऑक्सीजन का नुकसान हुआ, तो इसकी वजह से हमारा जो इकोसिस्टम है वो ख़राब होगा, ठीक है, नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स की वजह से, ठीक है। तो हमारे पास क्या होगा, जब हमें प्रॉपर ऑक्सीजन कम होगी, पानी के अंदर ऑक्सीजन की क्या होगी, कमी होती जाएगी, तो ऑक्सीजन की कमी की वजह एक्वेटिक जो क्रिएचर्स हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं, वो क्या करेंगे, एस्फाक्सिया, ये एक कंडीशन होती है जिसके अंदर एक पुअर सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को, ठीक है। जब आप सांस लेते हो तो आपको पुअर, तो बच्चों में अगर होती है तो अनकॉन्शियसनेस, और हमारे पास क्या होगा, ये समझ लो एक disease such type of condition है जिसके अंदर आपको पुअर सप्लाई मिलता है ऑक्सीजन का, जिससे आप गुजारा नहीं कर सकते, ठीक है। And eventually perish, eventually perish, perish का मकसद ये आराम आराम से वो क्रिएचर का ख़त्म हो जाना, उनका डेथ हो जाना। तो ये आराम आराम से जब प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, वो अपनी ग़िज़ा नहीं बना पाएंगे, तो वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इसकी वजह से क्या Agricultural Waste भी इतना ख़तरनाक हो सकता है, ठीक है। तो नीचे टॉपिक है effects, effects of WaterPollutants on life. दूसरी बात यह है कि अगर ये आप एग्रीकल्चर जो वेस्ट है इसकी वजह से पानी का जो कलर है वो भी चेंज हो जाएगा इन मिनरल्स और आयंस की वजह से, ठीक है। Effects of WaterPollutants on life, water के पानी की जो पोल्यूशन है उस पोल्यूटेंट के ऊपर लाइफ के ऊपर क्या इफेक्ट कर सकता है। सबसे पहले it is harmful to people's health, ये तो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, उनकी हेल्थ के लिए। कोलरा, ठीक है, typhoid and diarrhoea can all be caused by drinking contamination of water, contaminated water. ख़राब पानी को यूज़ करने से ये सारी तीन बीमारियाँ और अच्छी खासी हो सकती हैं, ठीक है। The use of dirty water is harmful not only to human but also to animals and birds. Birds and animals के लिए भी हो सकता है ख़तरनाक। पूरे चैप्टर के अंदर समझाता हुआ आता हूँ, आ रहा हूँ कि ये कैसे हो सकता है, ठीक है ना। तो अभी मैं जस्ट एंड जस्ट आपको लाइन पढ़ाता जा रहा हूँ, हाँ हो सकता है। It promotes algae to develop, तो ये क्या करता है, ऐसा क्या करता है कि अलजी को बढ़ावा देता है, उसकी ग्रोथ को इंक्रीज कर देता है। तो इसकी वजह अलजी की जब डेथ होती है तो ब्रेकडाउन ऑफ अलजी या डिकम्पोजिशन ऑफ अलजी क्या करेगी, ऑक्सीजन को यूटिलाइज करेगी। जब ऑक्सीजन पानी में कम होगा तो एक्वेटिक क्या इकोसिस्टम ख़राब होगा, डिसबैलेंस होगा, ठीक है। एक्वेटिक कैसे होगा, क्योंकि पानी की कमी हो जाएगी, सनशाइन नहीं मिलेगी और एक्वेटिक लोग मरते रहेंगे, एक्वेटिक जो लाइफ है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। चौथा point, it harms aquatic life, ये एक्वेटिक लाइफ को हार्म करेगी, causing a food chain link to be broken. Food chain link, तो यही समझा था ना, एक फूड की चेन बन रही है फॉर सपोज, इसकी वजह से आपके पास प्रॉपर फिश को ऑक्सीजन ना मिली, फिश अगर डिस्कन ख़राब हो गई, ठीक है।
फ़िश अगर ख़राब हो गई, अगर फ़िश के अंदर फ़िश ने हार्ड पानी के अंदर रही और हार्ड वाटर मिला उसको, ख़राब पानी पॉल्यूटेंट्स मिले तो फ़िश ख़राब हो गई, तो कोई भी एक बड़ा ऑर्गेनिज्म है वो फ़िश को खाएगा तो वो भी ख़राब हो जाएगी, उसकी हेल्थ के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। अगर कोई ह्यूमन बीइंग भी खाएगा तो उसकी हेल्थ के ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो ये पूरी फूड चेन जो है ख़त्म हो जाएगी। अगर कोई ऑर्गेनिज्म पेरिश होता जा रहा है, ख़त्म हो, हो रहा है इस वजह से, ठीक है, तो अगला जो ऑर्गेनिज्म है जो उसका ग़िज़ा है, जिसकी वो ग़िज़ा है, तो वो ग़िज़ा गायब हो जाएगी तो उसका भी ख़त्म होना लाजमी हो जाएगा, ठीक है। एक फूड की चेन लिंक है, पूरा एक सिस्टम चल रहा है, एक फूड चेन चल रही है, ठीक है। इसके बाद it degrades the appearance of lakes and rivers. तो ये क्या करेगा, कलर चेंज करेगा। ये क्या करेगा, degrades the appearance of lakes and rivers. झीलें वगैरह और जो रिवर्स हैं उनके जो दिखावा है, अपीयरेंस यानी उनका जो लुक है उनको ख़राब करेगा। येलो येलो कलर आएगा तो वो मज़ा नहीं आएगा। तो मतलब ब्यूटी के ऊपर भी इसका अच्छा खासा जो है आपके पास नेचर के ऊपर भी अच्छा खासा इफेक्ट है, ठीक है। छठा point, it is not suitable for cleaning and और वॉशिंग। तो सफाई सुथराई के लिए अच्छा नहीं है, क्यों? क्योंकि ये स्टेन्स छोड़ता है कपड़ों के ऊपर, प्रॉपरली क्लींस नहीं करेगा, मिट्टी वगैरह नहीं निकालेगा, तो इसलिए हार्ड वाटर खतरनाक। हार्ड वाटर नहीं तो वाटर के पोल्यूटेंट ख़राब है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए bye bye, keep learning and keep exploring.